नमस्कार दोस्तों, क्या आप सभी लोग भी एक ग्राहक सेवा केंद्र खोलना चाहते हो? तो मैं आप लोग को बताऊंगा कि किस प्रकार से आप सभी लोग रजिस्ट्रेशन करके सिर्फ एक दिन में अपना आईडी और पासवर्ड को प्राप्त कर सकते हो, बिना किसी सर्टिफिकेट के और बिना किसी एग्जाम के। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस दिखाने से पहले मैं आप लोग को कुछ ज़रूरी चीज़ें बता रहा हूँ, इससे आप सभी लोग को तुरंत आईडी और पासवर्ड प्राप्त हो जाएगा एंड जो आप सभी लोग का एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट नहीं होगा। रजिस्ट्रेशन करने से पहले ये तीन बातों का आप सभी लोग को ध्यान रखना है। आपको अपनी सभी जानकारी को सही सही भरना है। सेकेंड नंबर दोस्तों, रजिस्ट्रेशन करते समय आप सभी लोग को रजिस्ट्रेशन शुल्क जो है वो तुरंत भुगतान करना है, तथा आपकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। दोबारा आप सभी लोग भविष्य में कभी भी डीएससी आईडी को प्राप्त नहीं कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, आपकी उम्र 18 वर्ष से प्लस होनी चाहिए। दोस्तों अब हम लोग रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले आप सभी लोग को अपने ब्राउजर में टाइप करना है digital seva centre dot com. हालांकि दोस्तों मैंने इसका लिंक अपने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हुआ है, आप लोग वहां पे क्लिक करके डायरेक्ट इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाओगे। यहाँ पे आने के बाद एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रजिस्ट्रेशन का, तो आप सभी लोग को रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें जो भी जानकारी यहाँ पे दी गई है आप सभी लोग को सभी जानकारी को सही सही करके फिल करना पड़ेगा, जिसमें कि full name, mobile number, email ID, अपने स्टेट का नेम, अपने सिटी का नेम, अपना आधार कार्ड का नंबर, Pan Card का नंबर, अपना एड्रेस। इसके बाद प्रोसीड एप्लीकेशन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना पड़ेगा। प्रोसीड टू एप्लीकेशन पे क्लिक कर देने के बाद आप सभी लोग को नौ सौ नब्बे रुपये का पेमेंट करना पड़ेगा। पेमेंट आप सभी लोग यहाँ पे credit card, debit card, net banking और यूपीआई के माध्यम से कर सकते हो। आप लोगों को दोस्तों पेमेंट नौ सौ नब्बे रुपये का करना पड़ेगा। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था, रजिस्ट्रेशन शुल्क को तुरंत भुगतान करके आप एक ही दिन में अपना यूजर आईडी एंड पासवर्ड को प्राप्त कर सकते हो। भुगतान करने के लिए नीचे ऑप्शन दिया गया है प्रोसीड का, आप सभी लोग प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करोगे। यहाँ पे आप सभी लोग के सामने पेमेंट गेटवे का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप लोग क्यूआर कोड की मदद से पेमेंट कर सकते हो, अपने यूपीआई नंबर के थ्रू भी पेमेंट कर सकते हो। जैसे दोस्तों आप सभी लोग पेमेंट कर देते हो, भुगतान कर देते हो, आप सभी लोग का यूजर आईडी एंड पासवर्ड आप सभी लोग के ईमेल आईडी में सेंड कर दिया जाता है। साथ ही साथ दोस्तों तुरंत ही Digital seva center की तरफ से आप सभी लोग को कॉल आ जाता है आप सभी लोग का डॉक्यूमेंट को वेरिफिकेशन करने के लिए। तो जैसा कि आप सभी लोगों ने देखा कि Digital seva center का रजिस्ट्रेशन प्रोसेस एंड इसका यूजर आईडी एंड पासवर्ड आप सभी लोग किस प्रकार से तुरंत ही ले सकते हो। अब दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात कर लेते हैं कि Digital seva center का यूजर आईडी एंड पासवर्ड लेने के बाद आप सभी लोग को कौन-कौन से सर्विसेज में काम करने का मौका मिलेगा। उसके लिए ऑफिशियल वेबसाइट पे ही आओगे तो यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा Digital seva Services, तो आप सभी लोग को एक बार इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे दोस्तों काफ़ी सारे सर्विसेज दी गई है जो कि मैं स्टेप बाय स्टेप आप सभी लोग को बताने वाला हूँ। सबसे पहला जो सर्विस है दोस्तों वो Banking Service है। Banking Services में काफ़ी ज़्यादा सर्विसेज हैं, जैसे कि Aeps Services है, जिसमें कि आप किसी का भी कैश विड्रॉल कर सकते हो, बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हो। सर्विसेज Aeps Service के अंदर आती है, आप सभी लोग कर सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट सर्विस है Aadhar Pay की सर्विस। इसके बाद Cash Deposit, यानी कि आप किसी भी कस्टमर का Cash Deposit कर सकते हो। Mini ATM की भी सर्विस दी गई है, यानी कि आप अपने शॉप में, आप अपने सेंटर में Mini ATM भी लगवा सकते हो, जिसमें कि आप एटीएम कार्ड के थ्रू किसी का भी कैश विड्रॉल कर सकते हो। दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण ऑप्शन दिया गया है Bank Account Opening. आप लोग किसी भी बैंक का Bank Account Opening कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों लोन की सर्विसेज दी गई है। अगर आप लोग चाहते हो कि Digital seva center के थ्रू आप लोग CSP ओपन करना, तो वो भी आप सभी लोग यहाँ से कर सकते हो। इसके बाद Credit Card Apply का भी सर्विसेज दिया गया है। अब इसके बाद नेक्स्ट सर्विसेज की बात करूँ तो रिचार्ज एंड बिल पेमेंट की सर्विस है, जिसमें कि आप सभी लोग Mobile Recharge कर सकते हो, DTH Recharge कर सकते हो, Electricity Bill Payment कर सकते हो, Gas Bill Payment कर सकते हो, Water Bill Payment कर सकते हो, Insurance Bill Payment कर सकते हो, Education Bill Payment कर सकते हो और Fastag Recharge कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों Government Services की बात करूँ तो आप लोग Pan Card, NSDL और UTI दोनों कंपनी के थ्रू बनवा सकते हो कस्टमर का। इसके बाद Voter ID card की सर्विसेज आप सभी लोग को मिल जाती है। Voter ID card में करेक्शन करना हो, Voter ID card Apply करना हो या Voter ID card खो गया है रिप्लेसमेंट करना हो, सारे सर्विसेज कर पाओगे। इसके बाद Passport आप सभी लोग बना सकते हो, Driving Licence की सर्विसेज है, E-Shram Card आप सभी लोग किसी भी व्यक्ति का बना सकते हो, E-District Services तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि दोस्तों अलग अलग राज्यों में जाति, निवासी, आय, Birth Certificate, Death Certificate, ये सारे सर्टिफिकेट बनाने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें होती है। उसके लिए दोस्तों एक स्पेसिफिक आईडी की ज़रूरत पड़ती है। उस आईडी का नाम होता है दोस्तों ई डिस्ट्रिक्ट आईडी। तो Digital seva center के थ्रू आप सभी लोग ई डिस्ट्रिक्ट आईडी भी ले सकते हो। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट सर्विस जो दिया गया है वो Aadhar Center apply, ये बहुत ही महत्वपूर्ण सर्विस है। आप लोग अपनी Digital seva center के थ्रू आधार सेंटर भी आप सब लोग ले सकते हो। इस बाद Ration Card की सर्विसेज आप सभी लोग को मिल जाती है। MSME Aadhar Udyog की भी सर्विस आप लोग कर सकते हो। PM Kisan योजना में किसी भी व्यक्ति का अप्लाई कर सकते हो, जिसके अंतर्गत किसानों को छः हज़ार रुपये सालाना मिलते हैं। इस बाद बिहार का आप सभी लोग लेबर कार्ड बना सकते हो। आप लोग किसी भी व्यक्ति का आयुष्मान कार्ड बना सकते हो, Caste Certificate बना सकते हो, Income Certificate, Birth Certificate बना सकते हो, Death Certificate बना सकते हो और Domicile Certificate भी आप सभी लोग बना सकते हो। तो ये तमाम Government Services आप सभी लोग अपने सेंटर के थ्रू Digital seva center का अगर यूज़र आईडी पासवर्ड होगा आप लोग के पास तो ये सारे सर्विसेज लोगों को प्रोवाइड कर सकते हो। तो next service tax registration service है, जिसमें कि आप सभी लोग GST Registration कर सकते हो, GST Return फाइल कर सकते हो, टीडीएस रिटर्न फाइल कर सकते हो, इसके बाद फसाई रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर सकते हो एंड कंपनी आप लोग रजिस्टर्ड भी कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट सर्विस है ट्रैवल बुकिंग, यानी कि दोस्तों आप सब लोग बस बुकिंग कर सकते हो, होटल बुकिंग, फ्लाइट बुकिंग और आईआरसीटीसी ट्रेन बुकिंग भी आप सभी लोग कर सकते हो। ये बहुत ही बेहतरीन सर्विसेज है। और दोस्तों कुछ अपकमिंग सर्विसेज भी दी गई है, यानी कि आने वाले दिनों में ये सारे सर्विसेज आप सभी लोग को मिलेंगी, जिसमें कि दोस्तों ग्रामीण बाजार की सर्विस है। इसके बाद दोस्तों ई शिक्षा घर यानी कि ऑनलाइन कोर्सेज प्लेटफॉर्म की भी सर्विसेज आप सभी लोग Digital seva center के थ्रू आने वाले दिनों में कर सकते हो। तो दोस्तों ये एक बहुत ही बेहतरीन पोर्टल है digital seva center. अगर दोस्तों आप सभी लोग एक शॉप संचालक हो या दोस्तों अगर आप लोग एक नया शॉप ओपन करना चाहते हो या दोस्तों अगर आप सभी लोग एक नया कॉमन सर्विस सेंटर ओपन करना चाहते हो तो आप लोगों के पास दोस्तों digital seva center का एक आईडी पासवर्ड होना ही चाहिए, क्योंकि दोस्तों इसमें ना ही आप सभी लोग को एग्जाम देना पड़ता है और ना ही किसी प्रकार का सर्टिफिकेट लेना पड़ता है। आप लोग डायरेक्ट दोस्तों यहाँ पे अपना यूज़र आईडी एंड पासवर्ड एक दिन में प्राप्त कर सकते हो। एंड ये सारी सर्विसेज जो मैंने आप लोग को बताई, ये सारे सर्विसेज आप अपने लोगों को प्रोवाइड कर सकते हो, जिसमें कि दोस्तों आप सभी लोग को एक बहुत ही बेहतरीन कमीशन भी देखने को मिलेगा। तो digital seva center एक बहुत ही बेहतरीन पोर्टल है। जितने भी शॉप संचालक हैं या जो कि ऑनलाइन का काम करते हैं उन सभी लोगों के पास digital seva center का आईडी पासवर्ड होना ही चाहिए चाहिए। तो मैंने दोस्तों पूरा डिटेल्स में बताया है कि किस प्रकार से आप सभी लोग digital seva center का आईडी पासवर्ड ले सकते हो एंड ये सारे Government Services को कर सकते हो। आशा करता हूँ इस वीडियो में काफ़ी अच्छी जानकारी मिली होगी। मिलते दोस्तों और एक ऐसे नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय।